नमस्कार आप सभी देख रहे हैं नेक्स आई नियूज और मैं हूँ आपके साथ नैंसी बॉलेवुड इंडॉस्ट्री के लिए ये एक जश्न का महौल रहा क्योंकि देश के सबसे अमीर बिजनस्मान मुकेश अमबानी की लाडली बेटी इश्या अमबानी के 28 जणम दिन को सलिबरेट किया गया ये जणम दिन बेहती खास था क्योंकि ये शादी के बाद ससुराल की तरफ से उनका पहला जणम दिन रहा पिरामल ग्रुप में यहाँ पर जाकर जो हैं इस परिवार की बहु बनी हैं कहीं न कहीं आपको बता दे कि इश्या अमबानी ने पिछले साल ही शादी की थी और ये शादी बड़े धूम धाम तरीके से देखी गई और यहाँ पर साफ तोर पर देखा गया कि बॉलिवोड इंडरस्ट्री का हर एक सदस्य इस शादी में शिरकत होता हुआ दिखाई दिया अब जनम दिन का खास मौका रहा तो इशा अमबानी बहती जादा खुबसूरत अंदाज में देखी गई इशा अमबानी यहाँ पर जिस लुक में देखी गई उसे यकीनन देखकर आप सभी उनके धिवाने हो जाएंगे और यह काफी ही जादा उनका शाही जनम दिन रहा यहाँ पर केक की अगर तारीफ की जाए जितनी उतनी कम होगी यहाँ कि सोशल मीडिया पर इशा के जनम दिन का जो केक सामने आ रहा है वो बेहत ही जादा खुबसूरत है पूरा परिवार यहाँ पर पहुंचा अंबानी परिवार देखा गया फिरामल परिवार देखा गया और पूरा परिवार यहाँ पर जो है इशा के जनम दिन के खास मौके को अच्छे से सलिब्रेट करता भी दिखाई दिया यहाँ पर बॉलेगोर इंडॉस्ट्री से खरिश झाल झाल कहते हैं कि हर लाइफ पार्टनर के लिए उसके पार्टनर का जो जनम दिन होता है वो बेहत ही जादा खासर होता है क्योंकि आप जिस शक से महबत करते हैं और उसका जब जनम दिन हो तो वो दिन यकीनन ही आपकी जिन्दगी के लिए सबसे एहम होता है क्योंकि वो आपकी जिन्दगी है भी और आपका साथ वो सदा के लिए दे रहा होता है यहाँ पर कुछ ऐसा ही हुआ जब अंबानी परिवार की बेटी यानि की इशा अंबानी का बदे बैश रहा ऐसे में अंबानी परिवार की लाडली इशा अंबानी के बदे बैश को बेहती खास अंदाज में उनके परिवार वालों ने मनाया और बेहती खुपसूरत अंदाज में हर एक शक्स और बॉलिवुड इंडस्ट्री के तमाम सितारों को यहाँ पर देखा गया जी हाँ अब सभी को बता दे कि कहा ये जा रहा है कि जिस तरीके से दिवाली की धूम देखी जा रही है तो वही इस धूम के बीच अंबानी खर में बेटी इशांबानी के जनम दिन की धूम भी दिखाई दी देश के सबसे अमीर बिजनसमान मुखेश अंबानी की बेटी इशांबानी ने हालही में अपना 28 वा जनम दिन सलिवरेट किया इस मौके पर उन्होंने शांदार पाठी को रखा इशा की बर्दे पाठी की तस्वीरे सोशल मीडिया पर वाइरल हो रही है शादी के बाद ये इशा का पहला जनम दिन रहा इशा ने आनन्द पिरामल से पिछले साल शादी की थी बर्दे पर इशा ने पिंक कलर की ड्रेस पहनी इशा की एक फोटो सामने आ रही है जिसमें वो एक पेंट ट्यूब डेकोरेशन के आगे खड़ी होकर पोस्ट दे रही है डेकोरेशन में हर जगा पर हापी बर्दे इशा लिखा है इसके अलावा करिश्मा कपूर ने भी अपने इंस्टाग्राम स्टोरी पर इशा की बर्दे की कुछ तस्वीरों को सांचा किया आपको बता दे कि इशा की ये बर्दे पाटी मुकेश अंबानी की दिवाली पाटी से पहले हुई है बर्दे के बाद ही वो बीके केसी जीयो गार्डन में अपनी सास के साथ दिवाली पाटी पर पहुँची थी मुकेश और नीता अंबानी ने ये पाटी मुंबई इंडियन पेलेट्स में रखी दिवाली पाटी में इशा ने समुद्री हरे रंग के बैकलोट की साड़ी को पहना था साधी बालों को खोल रखा था और गज्रा लगाया हुआ था गले में चकोर उन्होंने पहना हुआ था चादी के बाद इशा की ये दिवाली उनकी पहली दिवाली बताई जा रही है जहाँ पर वो बहती ज़ादा खुबसूरत अंदाज में दिखाई दी आप यहाँ पर उनकी कुछ खुबसूरत से तस्वीरों को देख रहे हैं इस पाटी में अकाश अंबानी भी अपनी पतनी चलोका के साथ पहुँचे आपको बता देए कि अकाश और इशा अपने बादे को यहाँ पर शेयर करते हुए कुछ तस्वीरों में दिखाई दिये हैं दुन भाई भैन ट्विन्स हैं अब अकाश भी 28 साल के हो गए हैं हालकि इशा और अकाश ने एक साथ बादे पाटी न यहाँ पर तमाम लोगों को देखा गया बेहती खुबसूरत यह उनके जनम दन की पाती रही और यह जो बोदे रहा वो बेहत ही जादा एक शाही बादे भी आप यहाँ पर इस बादे को कहेंगे क्योंकि यहाँ पर साफ तोर पर देखा गया है कि कही ना कही जो है इशा अ सदा जो है खुशाल तरीके से सलिब्रेट करती भी दिखाई दे रही है चलिया हम तो यही कहेंगे कि इशा यूही सदा जो हैं खुश रहें यूही सदा जो हैं हस्ती और मुस्कुराती रहें और दिवाली के खास मौके पर नेक्स नाइन न्यूस खुरूप की तरफ से झाल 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 देखा आपने कि कितने जादा खुबसूरत अंदाज में इशा अंबानी को देखा गया शाही लुक एक ऐसा अंदाज जो उनकी सिंप्लिसिटी को भी यहाँ पर जलकाता देखा गया और इनकी खुबसूरती को भी यह कहना भी गलत नहीं होगा कि इशा का यह जो अंदाज रहा है उसे यकीनन देखकर आप सभी जो है उनकी तारीफ करेंगे और आप सभी उनके दिवाने हो जाएंगे यह एक ऐसा मौका होता है जिन्देगी में जनम दिन का जो आपके लाइफ पार्टनर के लिए आपके परिवार के लिए सबसे जादा खास होता है और इशा अम्बानी का जनम दिन भी यही जलकाता हुआ देखा गया कि पिरामल खांदान के लिए और अम्बानी खांदान के लिए कही न कहीं यह जो दिन है वो बहती जादा खुबसूरत है एक तरफ बेटी का जनम दिन और दूसरी तरफ बहु का जनम दिन काफी ही खुबसूरत अंदाज यहाँ पर हर एक शक्स का देखा गया और अमबानी परिवार ने उसके बाद दिवाली पाटी का आयोजन किया जहाँ पर पिरामल ग्रुप के हर एक सदस्य को देखा गया हर एक परिवार के मेंबर यहाँ पर दिखाई दिये यहाँ पर इशाम यूही खुश रहें, यूही अच्छे से अपने जनम दिन को सलिब्रेट करती रहें फिर अलाज के इस प्रोग्राम में बस इतना ही पर हाँ आप हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलें